Hello everyone, welcome to PDF Guru Academy. PDF Guru Academy के इस वीडियो में आज हम आपके लिए लेकर आए हैं सभी राज्यों के ब्रांड एम्बेसडर का और कंपनियों के ब्रांड एम्बेसडर तथा विभिन्न संस्थाओं के ब्रांड एम्बेसडर कौन है, उनके नाम हम बताएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। इससे पहले कि हम वीडियो शुरू करें, अगर आप हमारे YouTube channel PDF Guru academy को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बगल में एक बेल आइकन का बटन दिख रहा होगा, उसको भी आप प्रेस कर दीजिए, ताकि अगर हम कोई भी वीडियो अपलोड करते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए और आप उस वीडियो को देख सकें। हम बता दें, ये जितने भी ब्रांड एम्बेसडर के नाम बताएंगे ये सारे मतलब सभी एग्जाम्स में मतलब कई सारे एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं, तो आप इन्हें अच्छे से ध्यान से पढ़िए और इसको याद कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर वन है, सिक्किम के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो इसका आंसर होगा सिक्किम के ब्रांड एम्बेसडर हैं A R Rahman. A R Rahman जो कि एक सिंगर हैं और सिक्किम जो है भारत का सबसे छोटा राज्य है जनसंख्या के दृष्टिकोण से। तो सिक्किम के ब्रांड एम्बेसडर हैं A R Rahman. A R Rahman एक सिंगर हैं और सिक्किम भारत का सबसे छोटा राज्य है जनसंख्या के दृष्टिकोण से। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, वीवो के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? हम आपको बता दें, वीवो जो है एक चाइनीज फ़ोन कंपनी निर्माता है, मतलब कि एक चाइनीज कंपनी है वीवो और एक फ़ोन का निर्माण करती है। तो वीवो कंपनी के ब्रांड एम्बेसडर हैं आमिर खान। आमिर खान जो कि एक एक्टर हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number third. Question number third है, राजस्थान के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो राजस्थान के ब्रांड एम्बेसडर हैं अभिनेता इरफान खान। और राजस्थान के बारे में हम आपको बता देते हैं कि राजस्थान जो है कि भारत का सबसे बड़ा राज्य है क्षेत्रफल की दृष्टिकोण से। तो ये भी पूछा जा सकता है कि क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से सबसे बड़ा राज्य है राजस्थान। और राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत और राजस्थान के ब्रांड एम्बेसडर हैं इरफान खान। अगला क्वेश्चन है question number four. Question number four है, यूनिसेफ के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो यूनिसेफ के ब्रांड एम्बेसडर हैं प्रियंका चोपड़ा, जो कि इंडियन बॉलीवुड एक्ट्रेस हैं। यूनिसेफ जो है एक संस्था है यूनाइटेड नेशन की, मतलब कि यूनिसेफ एक यूनाइटेड नेशन की एक संस्था है। और यूनिसेफ का जो हेडक्वार्टर है, इसका हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क सिटी, मतलब कि यूनिसेफ का जो हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क सिटी में है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, question number five. Question number five है, ओडिशा टूरिज्म के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो इसका आंसर होगा ओडिशा टूरिज्म के ब्रांड एम्बेसडर है नंदिता दास। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
Question number six, question number six है, आसाम स्टेट के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो आसाम स्टेट के ब्रांड एम्बेसडर हैं हिमा दास। हम हिमा दास के बारे में आपको थोड़ा सा बता देते हैं। ये हिमा दास जो हैं एक एथ, एथलेटिक हैं और हिमा दास जो है कि आसाम स्टेट के नगांव गांव के सॉरी नगांव डिस्ट्रिक्ट के ढींग गांव से हैं। ढींग, इनके गांव का नाम है ढींग और ये पड़ता है आसाम स्टेट के नगांव डिस्ट्रिक्ट में। तो ये ढींग गांव में से हैं तो इसलिए इनको ढींग एक्सप्रेस के नाम से भी जाना जाता है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, तेलंगाना की ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो तेलंगाना की ब्रांड एम्बेसडर है सानिया मिर्जा। तेलंगाना जो है कि भारत का उनतीसवां राज्य है जो कि 2 जून 2014 को आंध्र प्रदेश से कटकर नया राज्य बना था। और तेलंगाना के जो चीफ मिनिस्टर हैं, सीएम हैं, वो हैं के चंद्रशेखर राव। तो तेलंगाना के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो इसका आंसर होगा सानिया मिर्जा। और तेलंगाना जो है भारत का उनतीसवां राज्य है और तेलंगाना के जो सीएम हैं वो हैं के चंद्रशेखर राव। अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number eight. Question number eight ये है कि अतुल्य भारत अभियान का ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो अतुल्य भारत अभियान के ब्रांड एम्बेसडर हैं भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। अगला क्वेश्चन दे, देखते हैं, question number nine. Question number nine ये है कि स्वच्छ रेलवे मिशन का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो इसका सही आंसर होगा बिंदेश्वरी पाठक। मतलब कि स्वच्छ रेलवे मिशन का ब्रांड एम्बेसडर है बिंदेश्वरी पाठक। और जो बिंदेश्वरी पाठक हैं ये हैं बिहार से। और बिंदेश्वरी पाठक जो हैं सुलभ शौचालय के फाउंडर भी हैं। मतलब कि जो आप रेलवे पे देखते हैं सुलभ शौचालय बना हुआ या फिर अन्य जगहों पे सुलभ शौचालय आप देखते हैं, उनके जो फाउंडर हैं वो हैं बिंदेश्वरी पाठक। और बिंदेश्वरी पाठक हैं बिहार से। और हम आपको बता दें रेलवे के जो नए चेयरमैन हैं उनका नाम है बी के यादव। इनका पूरा नाम है विनोद कुमार यादव। और रेल मंत्री हैं पीयूष गोयल। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर टेन, भारतीय वन्य जीव ट्रस्ट का ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो भारतीय वन्य जीव ट्रस्ट का ब्रांड एम्बेसडर है दिया मिर्जा। अगला क्वेश्चन है, स्किल इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो इसका आंसर होगा प्रियंका चोपड़ा। मतलब कि स्किल इंडिया के जो ब्रांड एम्बेसडर हैं वो हैं अभिनेत्री प्रियंका चोपड़ा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यूनिसेफ के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो यूनिसेफ के ब्रांड एम्बेसडर हैं प्रियंका चोपड़ा।
अगला क्वेश्चन, दरवाज़ा बंद अभियान का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका जो आंसर होगा एक्टर अमिताभ बच्चन। मतलब कि दरवाज़ा बंद अभियान का ब्रांड एम्बेसडर अमिताभ बच्चन को नियुक्त किया गया है। आगे देखते हैं हम लोग question number fourteen, GST goods service tax, मतलब कि जीएसटी के ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया? तो इसका आंसर होगा अमिताभ बच्चन। और जीएसटी का फुल फॉर्म होता है गुड्स एंड सर्विस टैक्स और यह एक इनडायरेक्ट टैक्स होता टैक्स होता है। जीएसटी एक इनडायरेक्ट टैक्स होता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, निर्मल भारत के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो निर्मल भारत के ब्रांड एम्बेसडर हैं अभिनेत्री विद्या बालन। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, पेप्सिको के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? पेप्सिको हम आपको बता देते हैं पेप्सिको के बारे में। पेप्सिको एक अमेरिकी कंपनी है और इसके जो ब्रांड एम्बेसडर हैं, पेप्सिको के ब्रांड एम्बेसडर हैं पीवी सिंधु और पीवी सिंधु एक बैडमिंटन खिलाड़ी हैं और ये भारत के तेलंगाना राज्य से हैं। मतलब कि पीवी सिंधु बैडमिंटन खिलाड़ी हैं और ये भारत के तेलंगाना राज्य से हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास का ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास का ब्रांड एम्बेसडर है MC Mary Kom. MC Mary Kom जो कि एक बॉक्सर हैं और इन्होंने अभी अभी छठवां गोल्ड मेडल भी जीता है। और हम एमसी मैरी कॉम के बारे में बता देते हैं कि ये मणिपुर राज्य से हैं, मतलब कि एमसी एमसी मैरी कॉम मणिपुर राज्य से बिलोंग करती हैं। और पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास के जो मंत्री हैं उनका नाम है जितेंद्र सिंह, मतलब कि पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास मंत्री हैं जितेंद्र सिंह। ये भी पूछा जा सकता है एग्जाम में। Question number eighteen, question number eighteen है बीएसएनएल का ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो हम बता दें आपको जो बीएसएनएल का मुख्यालय है वो मुख्यालय है न्यू दिल्ली में और बीएसएनएल के एमडी और सीईओ वो हैं अनुपम श्रीवास्तवा और बीएसएनएल के ब्रांड एम्बेसडर हैं एमसी मैरीकॉम और इनको दो वर्षों के लिए नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं question number nineteen. Question number nineteen ये है कि पंजाब नेशनल बैंक के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो इसका आंसर होगा विराट कोहली, जो कि भारतीय क्रिकेट टीम के प्रेजेंट टाइम में कैप्टन है। Question number twenty, American Tourister का ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो इसका आंसर भी होगा विराट कोहली, जो कि क्रिकेटर हैं भारतीय क्रिकेट टीम के। तो क्वेश्चन है अमेरिकन टूरिस्टर का ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो इसका आंसर होगा विराट कोहली। और अमेरिकन टूरिस्टर कंपनी एक कंपनी ऐसी है जो कि बैग बनाती है।
Question number twenty one, question number twenty one है, स्वच्छ भारत अभियान के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो स्वच्छ भारत अभियान के ब्रांड एम्बेसडर हैं अभिनेत्री काजोल। माँ अभियान का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? माँ अभियान जो कि सरकार ने चलाया था, इसके जो ब्रांड एम्बेसडर हैं अभिनेत्री माधुरी दीक्षित। मतलब कि माँ माँ अभियान का ब्रांड एम्बेसडर है माधुरी दीक्षित। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, स्वच्छ साथी कार्यक्रम का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो इसका आंसर होगा दिया मिर्जा। तो स्वच्छ साथी कार्यक्रम के ब्रांड एम्बेसडर हैं Dia Mirza. Next question, Vivo के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? वीवो के ब्रांड एम्बेसडर हैं अभिनेता आमिर खान। पच्चीसवां क्वेश्चन है, हेपेटाइटिस बी उन्मूलन का ब्रांड एम्बेसडर कौन है? मतलब कि हेपेटाइटिस बी एक बीमारी है, इसको खत्म करने के लिए एक अभियान चलाया जा रहा है, उसके ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो उसके ब्रांड एम्बेसडर है अभिनेता अमिताभ बच्चन। अगला question, question number twenty six, DD Kisan channel के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो डीडी किसान चैनल के ब्रांड एम्बेसडर है अमिताभ बच्चन। एक क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप लोग याद रखेंगे। डीडी किसान चैनल के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो इसके ब्रांड एम्बेसडर है Amitabh Bachchan. Question number twenty seven, question number twenty seven है, सीनियर नेशनल टेनिस प्रतियोगिता के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो सीनियर नेशनल टेनिस प्रतियोगिता के ब्रांड एम्बेसडर हैं Mahendra Singh Dhoni. Question number twenty eight, question number twenty eight है, ऑस्ट्रेलियाई पर्यटन की पहली भारतीय महिला ब्रांड एम्बेसडर, तो इस इनका नाम होगा परिणीति चोपड़ा, जो कि अभिनेत्री हैं। और हम बता दें दुबई पर्यटन की जो ब्रांड एम्बेसडर हैं वो हैं शाहरुख खान। तो इस तरह से दो क्वेश्चन हो गए, ऑस्ट्रेलियाई पर्यटन की पहली भारतीय महिला ब्रांड एम्बेसडर हैं परिणीति चोपड़ा और दुबई पर्यटन की ब्रांड एम्बेसडर हैं अभिनेता शाहरुख खान। अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number twenty nine. Question number twenty nine ये है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो इसका आंसर होगा माधुरी दीक्षित। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के ब्रांड एम्बेसडर हैं माधुरी दीक्षित। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उबर इंडिया ने अपना पहला ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया है? तो उबर इंडिया ने अपना पहला ब्रांड एम्बेसडर बनाया है क्रिकेटर विराट कोहली को। और उबर एक टैक्सी हेलिंग कंपनी है और यह अमेरिका की कंपनी है। और उबर के जो सीईओ हैं, उबर के जो सीईओ हैं उनका नाम है दारा खुसरो शाही। ये क्वेश्चन काफ़ी वेरी इंपॉर्टेंट है, इससे कई क्वेश्चन बन सकते हैं कि उबर इंडिया ने अपना पहला ब्रांड एम्बेसडर किसको बनाया है, तो इसका आंसर होगा विराट कोहली। और एक क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि उबर इंडिया के सीईओ कौन है, तो उसका आंसर होगा दारा खुसरो शाही। अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number thirty two. Question number thirty two है, रेमिट टू इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो रेमिट टू इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर है cricketer Virat Kohli. Next question देखते हैं, इंडिगो पेंट के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो इंडिगो पेंट के ब्रांड एम्बेसडर है भारतीय cricketer Mahendra Singh Dhoni. Next question देखते हैं, question number thirty four. Question number thirty four है, फिलिप्स इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो फिलिप्स इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर है भारतीय क्रिकेटर विराट कोहली। इसका आंसर होगा विराट कोहली। अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number thirty five. Question number thirty five है, रेनो इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो रेनो इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर हैं रणबीर कपूर, जो कि एक अभिनेता हैं। तो रेनो इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो इसका आंसर होगा रणबीर कपूर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन है thirty six, fruit juice Appy Fizz fridge के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो इसका आंसर होगा सलमान खान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है thirty seven, juice company Tropicana की ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो जूस कंपनी ट्रॉपिकाना की ब्रांड एम्बेसडर हैं अभिनेत्री कैटरीना कैफ। अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number thirty eight. Question number thirty eight है, चीनी स्मार्टफोन कंपनी वन प्लस के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो इसका आंसर होगा अमिताभ बच्चन। मतलब कि चीनी स्मार्टफोन कंपनी वन प्लस के ब्रांड एम्बेसडर हैं अभिनेता अमिताभ बच्चन। सही आंसर होगा अमिताभ बच्चन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number thirty nine. Question number thirty nine है, एयरलाइंस विस्तारा की ब्रांड एम्बेसडर कौन है? हम आपको बता दें एयरलाइन एयरलाइंस विस्तारा जो कि एक टाटा की कंपनी है और इसकी ब्रांड एम्बेसडर है अभिनेत्री दीपिका पादुकोण। अभिनेत्री दीपिका पादुकोण। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इंटेक्स की ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो इंटेक्स की ब्रांड एम्बेसडर है Madhuri Dixit. Intex Indian electronics company है जो कि फ़ोन भी बनाती है। तो इस तरह से इंटेक्स की ब्रांड एम्बेसडर हो गई माधुरी दीक्षित। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number forty one, Titan Sonata का ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो इसका आंसर होगा महेंद्र सिंह धोनी। मतलब कि टाइटन सोनाटा का ब्रांड एम्बेसडर है महेंद्र सिंह धोनी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 42 और इस सीरीज का अंतिम क्वेश्चन, मुथूट ग्रुप के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो मुथूट ग्रुप के ब्रांड एम्बेसडर हैं अभिनेता अमिताभ बच्चन। तो ये थे कुछ प्रमुख ब्रांड एम्बेसडर कंपनियों के ब्रांड एम्बेसडर, संस्थाओं के ब्रांड एम्बेसडर और विभिन्न राज्यों के ब्रांड एम्बेसडर, जो कि सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और किसी न किसी एग्जाम में लगभग पूछे गए हैं, जैसे कि रेलवे ग्रुप डी के, रेलवे एएलपी के एग्जाम में पूछे गए हैं, वो क्वेश्चन को ही उठाया गया है और ये सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आने वाले एग्जाम्स के लिए भी, तो आप इन्हें पढ़ लीजिए। और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो आप कमेंट में बता सकते हैं। और thanks for watching and good luck for your exam.